रोज़ रोज़ सुबह और शाम नाश्ते में क्या बनाएँ, बहुत ही कन्फ्यूज़न होती है। तो चलिए आज बनाते हैं कुछ ऐसा जो बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी भी है। और इसे आप नाश्ते में या फिर डिनर में या फिर लंच में भी बना सकते हो। तो चलिए फटाफट से recipe स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमें चाहिए चावल। तो यहाँ पे मैंने दो कप चावल लिए हैं, एक कप चना दाल ली है और आधा कप मैंने उड़द दाल ली है। तीनों को हमें अच्छे से धो लेना है दो से तीन बार, जब तक कि पानी एकदम क्लीन ना आने लगे। और इन सबको अच्छे से धोने के बाद इसके अंदर हम डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे चावल और दाल अच्छे से डूब जाए, उतना पानी डालेंगे। और अब यहाँ पे मैंने दो कप पोहा ले लिया है, जो बटाका पोहा होता है, बटाटा पोहा जो हम घर पे बनाते हैं, वही पोहा है। और दो कप पोहा दो अच्छे से धो लेना है और उसे भी भीगने के लिए रख लेना है। तो इसे मैंने चार से पाँच घंटे के लिए भिगो लिया है और अब इसे हमें क्रश कर लेना है। तो एक मिक्सचर जार में हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे दाल और चावल और थोड़ा पोहा भी डालेंगे और थोड़ा दही भी डालेंगे। यहाँ पे दही मैंने ज़्यादा खट्टा लिया है और ज़्यादा खट्टा दही लेंगे तो ये जो मिक्सचर है मतलब कि ये जो नाश्ता है वो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो इसे हमें क्रश कर लेना है। इसे हमें एकदम फाइन क्रश नहीं करना है, इसे हमें थोड़ा सा दरदरा रखना है। तो आप देख सकते हो कि इतना दरदरा हमें इसे रखना है। इसके अंदर हम कम से कम पानी का यूज़ करेंगे, क्योंकि ज़्यादा पानी ऐड करेंगे तो बैटर हमारा लूज़ हो जाएगा मतलब कि पतला हो जाएगा। यहाँ पे हमें थोड़ा सा गाढ़ा बैटर चाहिए तो इसके अंदर हम पानी बहुत ही कम यूज़ करेंगे, ज़रूरत पड़ेगी तभी हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। चलिए, सारे मिक्सचर को मैंने क्रश कर लिया है मतलब कि बैटर हमारा एकदम रेडी है। ये देखिए, इतना थिक बैटर हमारा होना चाहिए, इससे पतला नहीं होना चाहिए, अगर ज़्यादा पतला हो जाएगा तो जो हमारा नाश्ता है इतना परफेक्ट नहीं बनेगा। चलिए अब बैटर को रख देते हैं चार से पाँच घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए। इसे मैंने रात को ही क्रश करके रख दिया था क्योंकि सुबह मुझे नाश्ता बनाना था। तो ये देखिए सुबह हो गई है और ये बैटर हमारा एकदम रेडी है फर्मेंट हो गए। तो आप देख सकते हो कि इसमें अच्छे से फर्मेंटेशन हो गई है, बहुत ही बढ़िया हमारा बैटर एकदम रेडी है। चलिए अब इससे बनाते हैं हमारा नाश्ता। तो चलिए यहाँ पे मैंने एक पतीली ले ली है और उसके अंदर थोड़ा सा बैटर मैंने निकाल लिया है, क्योंकि सारे बैटर का यूज़ हम अभी नहीं करेंगे, उसका यूज़ बाद में करेंगे। तो दो से तीन कंची भर के मैंने यहाँ पे बैटर निकाल लिया है और अब हमें चाहिए बहुत सारे वेजिटेबल्स। तो आपके घर में जितने भी वेजिटेबल्स अवेलेबल हो आप इसके अंदर डाल सकते हो, जितने भी आपको पसंद हो उतने वेजिटेबल्स आप इसके अंदर डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने लौकी ली है, लेकिन पूरी लौकी का यूज़ यहाँ पे नहीं करेंगे। पूरी लौकी का यूज़ करेंगे तो बैटर हमारा पतला हो जाएगा, क्योंकि लौकी में बहुत सारा पानी होता है। तो आधी लौकी यहाँ पे मैंने ली है, उसे छील लिया है और लौकी को थोड़ा टेस्ट भी कर लेना चाहिए, क्योंकि कभी कभार लौकी कड़वी भी होती है। तो थोड़ी सी मैंने टेस्ट कर ली है, लेकिन ये कड़वी नहीं है।
चलिए, अब मैंने ले ली है गाजर। तो गाजर हम पूरी ले लेंगे। गाजर को मैंने अच्छे से छील लिया है और यहाँ पे हम ले लेंगे बीटरूट, क्योंकि बीटरूट से इसके अंदर कलर बहुत ही बढ़िया आएगा और बीटरूट सेहत के लिए बहुत ही हेल्दी है। ज़्यादातर बच्चे बीटरूट खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसके अंदर डाल के उन्हें इजीली खिला सकते हो, उन्हें पता भी नहीं चलेगा और वो फटाफट से खा लेंगे। चलिए, बीटरूट को और गाजर को, लौकी को सबको मैंने अच्छे से छील लिया है और अब इन्हें हमें कद्दूकस कर लेना है। तो सबसे पहले मैंने कद्दूकस कर लिया है गाजर। आप इसको छोटे या बड़े पीसेस में, मतलब कि आपको जितना साइज़ उसका पसंद है उस तरह आप इसे कद्दूकस कर सकते हो। मैंने इसे मीडियम साइज़ में कद्दूकस कर लिया है और लौकी को कद्दूकस करने के बाद हम तुरंत उसे बैटर में डाल देंगे, क्योंकि लौकी थोड़ी देर बाहर पड़ी रहेगी तो काली हो जाएगी, मतलब कि उसका कलर डार्क हो जाएगा और कलर डार्क हो जाएगा तो हमारा बैटर का कलर भी डार्क हो जाएगा, तो अच्छा नहीं लगेगा दिखने में। तो लौकी को कद्दूकस करने के बाद तुरंत ही उसे बैटर में डाल देना चाहिए। चलिए, अब यहाँ पे मैंने ले लिया है स्वीट कॉर्न, तो उसे भी हमें कद्दूकस कर लेना है। आप इसे बॉईल करके दाने निकाल के भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मेरे पास बॉईल करने का टाइम नहीं था तो मैंने उसे कच्चा ही ले लिया है और उसे कद्दूकस कर लिया है। चलिए, अब स्वीट कॉर्न को भी हम डाल देंगे बैटर के अंदर। और अब हमें चाहिए बीटरूट, तो बीटरूट को मैंने यहाँ पे कद्दूकस नहीं किया है, आप चाहो तो कद्दूकस कर सकते हो, लेकिन मैंने इसके छोटे छोटे पीसेस निकाले हैं क्योंकि ये देखने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो इस तरह उसके छोटे छोटे स्क्वायर पीसेस हमें कट कर लेने हैं। इस तरह बीटरूट को कट करने से recipe देखने में बहुत ही बढ़िया लगेगी, जो हम नाश्ता बना रहे हैं वो बहुत ही बढ़िया दिखेगा और खाने में इसके जो पीसेस आएंगे उसकी जो मिठास है बीटरूट की वो बहुत ही बढ़िया लगेगी। चलिए, बीटरूट को भी मैंने कट कर लिया है और उसे भी बैटर में डाल दिया है और अब डाल दिया है थोड़ा सा नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डाल देंगे। और अब हमें चाहिए मूंगफली, तो यहाँ पे एक मुट्ठी भर के मैंने मूंगफली ली है और उसे मैंने थोड़ा सा कूट लिया है, मतलब कि इसका हमें पाउडर नहीं बनाना है, दो से तीन पीसेस में ये डिवाइड हो जाए, कट हो जाए, कूट जाए, उसी तरह हमें उसे कूट लेना है और इसके छिलके हमें निकाल लेने हैं। तो आप देख सकते हो कि दो से तीन पीसेस में मूंगफली कट हो गई है। अब यहाँ पे हमें चाहिए लहसुन, क्योंकि लहसुन के बिना ये recipe अधूरी है, मतलब कि लहसुन के बिना इसके अंदर टेस्ट नहीं आएगा। अगर आप लहसुन नहीं खाते हो तो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन लहसुन खाते हो तो ज़रूर डालिएगा क्योंकि इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। तो पाँच से छः बड़ी कली मैंने लहसुन की ले ली है, एक छोटा टुकड़ा अदरक का और दो से तीन तीखी वाली मिर्च मैंने यहाँ पे ले ली है और थोड़ा सा नमक डाल के इसे मैंने कूट लिया है। तो इसकी भी हमें पेस्ट बना लेनी है। आप इसे मिक्सचर में भी क्रश कर सकते हो, लेकिन ये थोड़ी क्वांटिटी में था तो मैंने इसे कूट लिया है। चलिए अब एक बर्तन ले लेते हैं और उसके अंदर दो से तीन चम्मच भर के हम ले लेते हैं तेल। तेल बराबर से गर्म हो जाए उसके बाद इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच भर के राई, एक चम्मच ज़ीरा और पाँच से छः हम इसके अंदर डाल देंगे करी पत्ते।
और अब इसके अंदर डाल देंगे मूंगफली। मूंगफली को हमें जब तक वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक उसे पकाना है मतलब कि क्रिस्पी ना हो जाए तब तक उसे पका लेंगे। और अब अदरक मिर्च लहसुन की पेस्ट डाल देंगे और इसे भी हमें पका लेना है दो से तीन मिनट के लिए। लो फ्लेम पर इसे हम पकाएँगे जब तक कि इसके अंदर से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। और अब लास्ट में डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी। और अब तुरंत ही हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर लेना है और ये जो मिक्सचर है उसे डाल देंगे बैटर के अंदर। और अब इसके अंदर डाल देंगे दो से तीन चम्मच भर के गुड़, क्योंकि इसके अंदर हमने खट्टा दही लिया था तो इसमें बहुत खटास है। तो इसकी खटास को बैलेंस करने के लिए इसके अंदर हम गुड़ डालेंगे। अगर आपको खट्टा ही पसंद है तो गुड़ को आप अवॉइड कर सकते हो, और अगर हम गुजरातियों की तरह खट्टा मीठा पसंद है तो थोड़ा गुड़ इसके अंदर ऐड कर सकते हो। चलिए अब अप्पे पैन को गर्म होने के लिए रख देंगे और थोड़ा सा बैटर हम एक पतीली में निकाल लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे खाने वाला सोडा। चुटकी भर खाने वाला सोडा डालने के बाद उसके ऊपर दो से तीन हम नींबू के ड्रॉप्स डाल देंगे, मतलब कि नींबू के जूस के ड्रॉप्स डाल देंगे और बैटर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अप्पे पैन भी यहाँ पे अच्छे से गर्म हो गया है तो उसके अंदर एक एक बूंद हम तेल डाल देंगे। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद उसके अंदर डाल देंगे थोड़े थोड़े तिल और ये जो बैटर हमने रेडी किया है वो इसके अंदर डाल देंगे और ढक कर एकदम लो फ्लेम पे हम इसे पाँच मिनट पकने देंगे। अगर आपके पास अप्पे पैन नहीं है तो आप एक और तरीके से इसे बना सकते हो। तो यहाँ पे एक नॉनस्टिक पैन को मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है, थोड़ा सा तेल इसके अंदर डाल दिया है और फिर से थोड़ा सा बैटर लेके सोडा डाल के उसे रेडी कर लिया है। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद इसके अंदर डाल देंगे तिल। तिल फूट जाए फिर सारा बैटर इसके अंदर फैला लेंगे। तो इस तरह हमें उसे फैला लेना है, ज़्यादा पतला नहीं फैलाएँगे, थोड़ा मोटा ही रखेंगे। और अब इसे भी लो फ्लेम पे ढककर हम पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। चलिए अप्पे को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और अब एक टूथपिक की हेल्प से इसे हम पलट लेंगे। तो ये देखिए, आप देख सकते हो कि इसका कलर कितना बढ़िया आया है और अच्छे से एक साइड से पक गए हैं। अब इसे हम फिर से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे पलट के। तो सारे अप्पे को मैंने पलट लिया है और अब फिर से पाँच मिनट के लिए इसे मैंने ढककर पका लिया है। वहाँ पे हमारा जो पैन के अंदर बन रहा है नाश्ता वो भी एकदम रेडी है। तो अब इसे स्पैचुला की हेल्प से पलट देंगे। तो ये देखिए इजीली पलट जाता है और इसे भी हमें फिर से पलट के पाँच मिनट पका लेना है। और अब अप्पे देख लेते हैं, पाँच मिनट हो गए हैं। तो दस मिनट में हमारे अप्पे एकदम रेडी हो जाएँगे। गैस की फ्लेम एकदम लो रखेंगे, थोड़ी सी भी फ्लेम हाई होगी तो हमारे अप्पे जल सकते हैं। चलिए सारे अप्पे रेडी हो चुके हैं तो मैंने इन्हें निकाल लिया है और अब इन्हें हम सर्व कर लेते हैं। इसे आप केचप के साथ, हरी चटनी के साथ, मीठी चटनी के साथ सर्व कर सकते हो, लेकिन इसे मैंने केचप के साथ सर्व किया है। चलिए आपको मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट अप्पे हमारे बन के एकदम रेडी है। बीटरूट की वजह से देखने में यह बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं।
चलिए, अब जो हमारा पैन के अंदर पक रहा था नाश्ता, वो भी हमारा एकदम रेडी है। चलिए, अब इसे भी हम कट कर लेते हैं। इसे मैंने पिज़्ज़ा कटर से कट कर लिया है और पिज़्ज़ा की तरह ही मैंने इसे शेप दिया है मतलब कि पिज़्ज़ा की तरह ही इसे मैंने कट किया है। पिज़्ज़ा के जो पीसेस होते हैं, उस तरह का ही ये दिखेगा तो बच्चे इजीली इसे खा लेंगे। तो ये देखिए, ये भी हमारा नाश्ता एकदम रेडी है। लग रहा है ना एकदम टेस्टी, बच्चे तो इसके ऊपर टूट ही पड़ेंगे। इसके अंदर बहुत सारी वेजिटेबल्स हमने डाली हैं तो ये बहुत ही हेल्दी भी है। तो आपको आज की recipe कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर recipe पसंद आई है तो please like ज़रूर कर देना। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।